Hello friends.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब? साइंस के chapter 16 garbage in garbage out, इस चैप्टर की रीडिंग कर रहे थे हम लोग। पिछले चार वीडियोस में हमने इसके चार टॉपिक कंप्लीट कर लिए थे। आज के वीडियो में हम इसका लास्ट टॉपिक है 16.5 PLASTICS BOON OR A CURSE। Plastic क्या है? प्लास्टिक हमारे लिए एक वरदान की तरह है या एक श्राप है, अभिशाप है? चलिए देखते हैं, पढ़ते हैं इसको तो हमें बहुत कुछ क्लियरिटी होगी। Some kind of plastics can be recycled but not all of them. कुछ प्लास्टिक्स जो है वो रिसाइकिल की जा सकती हैं बट सारे प्लास्टिक्स जो है वो रिसाइकल नहीं हो सकते हैं। Did you notice that polythene bags and some plastics did not rot in activity 1? You might now easily understand why polythene bags create a big, big problem in garbage disposal. जब हमने एक एक्टिविटी की थी उसमें क्या किया था, डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल को जमीन में गड्ढा खोद के उसको कुछ दिनों के लिए गाड़ दिया था। तब हमने क्या देखा था, उसमें प्लास्टिक बैग्स जो है वो एज इट इज हमको मिले थे, वो ना ही वो सड़े थे ना ही वो गले थे। तो इससे हमको ये भी पता चला था कि ये प्लास्टिक बैग या पॉलीथीन बैग कितनी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, जो Garbage डिस्पोजल हम करते हैं कि उसको उसके साथ हमें क्या किया जाए। तो प्लास्टिक बैग्स का सल्यूशन हम जल्दी नहीं खोज पाते हैं। It may be a little difficult to imagine our life without plastic. अब प्लास्टिक के बिना हम लोगों का जीवन कैसा होगा ये भी इमेजिन करना मुश्किल है। हम अगर अपने आसपास देखें तो बहुत सारी चीज़ें, इवन हर चीज़ में कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से प्लास्टिक का यूज़ हो रहा है। Shall we list a few things we use that are made of plastics? Toy, shoes, bags, pens, comb, toothbrushes, bucket, bottle and water pipes. अगर हम अपने घर में आसपास ही देखें तो आपके चाहे टॉयज हों, शूज हों, bag, pen, comb, toothbrush, everything has a plastic material inside it. The list is very long. Can you name a few parts of a bus, car, radio, television, refrigerator and a scooter that are made of plastic? इसी तरीके से आप क्या bus, car, radio, television, refrigerator जो इस तरीके के बड़े आइटम हैं, इनमें भी प्लास्टिक का क्या पार्ट यूज हो रहा है वो देख सकते हैं। क्यों नहीं, आप बस में या कार में देखेंगे तो हो सकता है कि आपके बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट पैनल या आपके स्टीयरिंग व्हील या आपकी सीट्स, कई भी चीज़ें जो है प्लास्टिक की हो सकती हैं। रेफ्रिजरेटर का डोर, टेलीविज़न की बॉडी, इस तरीके से हर जगह कुछ ना कुछ प्लास्टिक यूज ही हो रहा है। The use of plastic in itself might not create so much of a problem. Plastic का इन सब चीज़ों में इतना ज़्यादा इस्तेमाल जो हो रहा है वो हमारे लिए प्रॉब्लम नहीं है। फिर प्रॉब्लम क्या है?
Problems arise when we use plastic excessively and are ignorant about ways of disposing their waste. Problem तब क्रिएट होती है जब हम प्लास्टिक का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और उसके डिस्पोज ऑफ में, मीन्स जब वो आइटम हमारा बेकार हो गया, वेस्ट हो गया, ख़राब हो गया, तो हम उसको कैसे ट्रीट कर रहे हैं, उसको इग्नोर हो करके ऐसे ही सड़क पे फेंक दे रहे हैं कचड़े में, या हम उसको रिसाइकिल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो प्रॉब्लम वहाँ क्रिएट होती है। This is what is happening all around us. We might even be acting irresponsibly, knowing well about its harmful effect. अब जबकि हम प्लास्टिक के कितने नुकसान हो सकते हैं ये सब जानते हैं, उसके बाद भी हम उसको जिम्मेदारी से नहीं देखते हैं कि हम प्लास्टिक को ऐसे फेंक दे रहे हैं, उसके क्या नुकसान है, जानते हुए भी हम उसकी जिम्मेदारी नहीं लेते हैं, इररिस्पॉन्सिबल रहते हैं उसको लेके। We often use plastic bags to store cooked food items. कभी-कभी तो हम प्लास्टिक बैग का यूज़ जो घर में खाना बना हुआ है, कुक्ड आइटम है, उसको भी प्लास्टिक बैग में रख के स्टोर कर लेते हैं, या मार्केट से भी आप कभी-कभी देखेंगे तो वो प्लास्टिक बैग में ही चीज़ों को, अ, पैक करके दे देता है। Sometime these bags may not be suitable for keeping eatables. अब खाने पीने की चीज़ें रखने के लिए सारे प्लास्टिक बैग सूटेबल नहीं होते हैं। Consuming food packed in such plastic bags could be harmful to our, our health. अगर खाने पीने की चीज़ें हम इस टाइप के प्लास्टिक बैग्स में, ए, कंटेन करेंगे या उसको पैक करेंगे तो वो हमारी सेहत के लिए भी जो है हानिकारक हो सकता है। ईटेबल आइटम्स रखने के लिए फूड ग्रेड प्लास्टिक अलग होती हैं। फूड ग्रेड प्लास्टिक की पॉली, पॉली बैग्स या इस टाइप के पैकिंग आइटम अलग होते हैं जिनमें ये स्पेसिफिकली लिखा रहता है कि आप इसमें ईटेबल रख सकते हैं। Many a time shopkeepers use plastic bags that have been used earlier for some other purpose. कई बार शॉपकीपर क्या करता है कि प्लास्टिक बैग जो पहले किसी और चीज़ के लिए यूज़ हो चुका है और खाली हुआ, उसी में ही आपको ईटेबल आइटम या कुछ और पैक करके दे सकता है। Sometime bags collected by rag pickers are also used after washing them. कई बार तो ऐसा होता है जो कचरा बीनने वाले लोग होते हैं वो क्या करेंगे कि प्लास्टिक बैग जो उनको मिले उनको वॉश कर दिया और वॉश करके उसके अंदर फिर चीज़ें पैक करके या शॉपकीपर को दे दिया, शॉपकीपर उसमें सामान पैक करके आपको देने लगा। तो इस टाइप की चीज़ें जो है बहुत हार्मफुल हो सकती हैं। इवन आपने देखा होगा कि पानी की बॉटल जो हम प्लास्टिक की लेते हैं उसमें भी लिखा होता है Crush the bottle after use. क्यों बॉटल को क्रश क्यों कर देना है? इसीलिए कि कोई रैग पिकर अगर उस बॉटल को लेगा और उसको वॉश करके नॉर्मल वाटर भर के फिर से उसको बेच सकता है, तो ये इस तरीके की चीज़ ना हो, इसलिए ऐसा लिखा जाता है। Use of such recycled plastic bags to keep food items could be harmful for our health. इस तरीके के रिसाइकल्ड प्लास्टिक बैग जो है हमारे, अगर फूड आइटम हम उसमें रखेंगे तो हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकते हैं। For storing eatable we must insist on use of plastic bags that are approved for such a use. जैसा मैंने आपको बताया कि ईटेबल आइटम्स रखने के लिए, खाने पीने की चीज़ें रखने के लिए जो प्लास्टिक बैग्स हैं वो अप्रूव्ड होते हैं, वो अलग होते हैं और उनकी, उन पे लिखा रहता है कि this can be used for eatable items. तो अगर हम कोई खाने पीने की चीज़ प्लास्टिक बैग में ले रहे हैं तो हमें शॉपकीपर को इंसिस्ट करना चाहिए कि आप हमको इस नॉर्मल प्लास्टिक बैग में मत दीजिए, जो फूड ग्रेड प्लास्टिक है उसमें ही पैक करके दीजिए। All kind of plastics give out harmful gases upon heating और बर्निंग। किसी भी तरीके की प्लास्टिक हो, अगर हम उसको गर्म करेंगे या जलाएँगे तो उससे बहुत सारी जहरीली गैसेज निकलती हैं। These gases may cause many health problems including cancer in humans. In gases से बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम हो सकते हैं। इवन जो कैंसर की बीमारी है वो भी प्लास्टिक के जलाने से या उसको हीट करने से जो गैसेज निकलती हैं उससे होती है। The government has also laid down guidelines for recycling the plastic. Government ने भी प्लास्टिक को रिसाइकिल करने के लिए कुछ गाइडलाइन बनाई हुई हैं। आप प्लास्टिक को इस तरीके से गर्म करके पिघला के नया प्लास्टिक बैग या वो बनाएँगे तो उसके लिए भी गाइडलाइंस है ताकि उसकी हार्मफुल गैसेज आपको इफेक्ट ना करें। You must have noticed that people often fill garbage in plastic bags and then throw it away. कई बार आपने देखा होगा कि लोग प्लास्टिक के बैग में जो घर का कचरा होता है उसको पैक करके और उसको बांध के और सड़क पे फेंक देते हैं। When stray animals look for food in these bags, they end up swallowing these. Sometimes they die due to this. फिर क्या होता है, जो गली में सड़क पे आवारा जानवर पशु घूम रहे होते हैं वो क्या करते हैं, वो उस पॉलीथीन को देखते हैं तो उनको ये लगता है कि इसमें कुछ किचन वेस्ट है, कुछ खाने की चीज़ है, और उसको खाने के चक्कर में वो उस प्लास्टिक बैग को भी निगल जाते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि वो प्लास्टिक बैग निकलने की वजह से इन जानवरों की मौत तक हो जाती है, वो मर जाते हैं। अब देखिए पहेली का क्या कंसर्न है। Paheli would like to suggest that containers used for storing poisonous substances should be recycled separately and that, uh, that such recycled plastics are not used to make plastic bags. अब देखिए बहुत सारे, अ, कंटेनर या प्लास्टिक की बॉटल्स ऐसी होती हैं जिसमें पॉइजनस सब्सटेंसेस होते हैं, मीन्स जहरीली चीज़ें होती हैं। जैसे किसान जो है अपनी फसल के लिए दवाइयाँ लेके आता है, दवाई छिड़कता है, वो भी पॉइजनस होती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी इस तरीके की चीज़ें हैं जो हार्मफुल हैं। तो पहेली का कहना है कि ऐसी प्लास्टिक को अलग से रिसाइकिल करना चाहिए। ऐसा ना हो कि सारी इस प्लास्टिक के साथ वो भी मिक्स हो गया और रिसाइकिल हुआ तो क्या होगा कि उस पैकिंग में या उस बॉटल में थोड़ा बहुत भी वो पॉइजन के ट्रेसेस रह जाएँगे। तो जब हम प्लास्टिक बैग उसका बनाएँगे तो वो भी थोड़ा सा पॉइजनस हो सकता है, हमारी हेल्थ को हार्मफुल कर सकता है। तो पहेली का सजेशन बहुत सही है कि इस तरीके के पॉइजनस सब्सटेंसेस के कंटेनर्स को अलग से रिसाइकिल करना चाहिए। और हमको भी ये ध्यान देना चाहिए कि इस टाइप के कोई कंटेनर है तो हम उसको नॉर्मल Garbage में इंक्लूड ना करें, उसको अलग रखें। The plastic bags thrown away carelessly on roads and other places get into drain and the sewer system. Plastic bag जो सड़कों पे हम ऐसे ही फेंक देते हैं, वो क्या होता है कि सड़क पे जो किनारे नालियाँ हैं, सीवर सिस्टम है, उसमें वो प्लास्टिक बैग चले जाते हैं। As a result drains get choked and the water spills on road. उससे क्या होता है कि नालियाँ चोक हो जाती हैं, सीवर जाम हो जाते हैं पॉलीथीन की वजह से, और फिर क्या होता है, फिर पानी सड़कों पर बहने लगता है। During heavy rains it might even create a flood like situation. There is a lot of harm that too much use of plastic can do. कई बार तो ऐसा होता है कि सड़कें, नालियाँ जाम होने की वजह से सड़कों पे इतना पानी भर जाता है हैवी रेन्स में कि आपको लगेगा कि बाढ़ आ गई है, फ्लड लाइक सिचुएशन हो गई है। जैसे कभी कई आजकल आप सुनते होंगे कि कई शहरों में ज़्यादा बारिश होने की वजह से पूरी सड़कों में पानी भर गया, घरों में पानी घुस गया। ये सब इसी वजह से होता है कि वहाँ की नालियाँ, वहाँ के ड्रेन जो है चोक हो जाते हैं। और वो चोक किस वजह से होते हैं, जो हमने प्लास्टिक बैग्स वगैरह Garbage में फेंके वो जाके वहाँ फंस जाते हैं। What can we do to minimize over use of plastics and deal with garbage. अब हम क्या कर सकते हैं जिससे हम प्लास्टिक का यूज़ कम कर सकें और Garbage के साथ भी डील कर सकें, Garbage भी कम प्रोड्यूस हो और Garbage जो प्रोड्यूस हो रहा है वो भी किस तरीके से हम उसको सॉर्ट आउट करें, किस तरीके से हम उसका यूज़ करें। चलिए देखते हैं, कुछ बहुत सारे पॉइंट हैं। पहला पॉइंट क्या है, we make a minimum use of plastic bags, we reuse the bags whenever it is possible to do so without any adverse effect. हमको प्लास्टिक बैग्स का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए और हम क्या कर सकते हैं, हम प्लास्टिक बैग्स को रीयूज़ कर सकते हैं। जैसे कि घर में अगर आप प्लास्टिक बैग है तो आप उन्हीं प्लास्टिक बैग को बार-बार सामान लाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, बट ये देखते हुए कि उसके कोई एडवर्स इफेक्ट ना हो। मीन्स कोई ईटेबल आइटम अगर आप उसमें बार-बार रख के ला रहे हैं तो वो गलत है। आप इस तरीके की चीज़ें नहीं करिए। प्लास्टिक बैग्स में कोई और आइटम लेकर के आ रहे हैं और प्लास्टिक बैग से उस पर कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं आ रहा है तो आप उसको रीयूज़ कर सकते हैं।
Second point, we insist shopkeeper use paper bags. We carry a cloth or a jute bag when we go out for shopping. Shopkeepers को हम इंसिस्ट कर सकते हैं कि वो प्लास्टिक के पॉलीथीन बैग्स ना रखें। इवन कई जगह तो पॉलीथीन बैग्स बैन भी हैं, तो हम लोग पेपर बैग को यूज़ कर सकते हैं। इवन जब हम घर से बाहर जा रहे हैं तो हम घर से कपड़े का या जूट का झोला ले करके साथ में जाएं। थर्ड पॉइंट क्या है, we do not use plastic bag to store eatables. खाने पीने की चीज़ें कभी भी प्लास्टिक बैग में स्टोर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। Four, we do not throw plastic bags here and there after use. Plastic bags को हमें इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए यूज़ करने के बाद। क्यों? क्योंकि वो जा कर के सीवर में और आपके ड्रेन्स में चोक हो सकते हैं। Five, we never burn plastic bags and other plastic items. हमें प्लास्टिक बैग्स या प्लास्टिक आइटम कोई भी उसको कभी भी नहीं जलाना चाहिए। क्यों? क्योंकि उससे जो गैसेज निकलेंगी वो बहुत हार्मफुल हो सकती हैं। Six, we do not put garbage in plastic bags and throw it away. कूड़े कचरे को हमें प्लास्टिक के बैग में बांध के नहीं फेंकना चाहिए। उससे क्या होगा, एक तो प्लास्टिक बैग में बांधने के कारण अगर उसमें कुछ ईटेबल टाइप का किचन वेस्ट है तो हो सकता है कि स्ट्रे एनिमल्स उसको खा जाएं और प्लास्टिक भी बैग भी उनके साथ पेट में चला जाए। और नहीं तो वो Garbage क्या होगा कि वो Garbage जब वहाँ सेपरेट किया जाता है तो उस समय भी सेपरेशन उसका सही से नहीं हो पाएगा। Seven, we use vermicomposting at home and deal with our kitchen waste carefully. Vermicomposting, compost वगैरह हम घर पे बना सकते हैं। उससे क्या होगा, जो हमारे किचन का वेस्ट निकल रहा है उसको हम घर पे ही यूज कर सकते हैं। We recycle paper. Paper recycle करना बहुत ज़रूरी है। हमें पेपर को ऐसे फेंकना नहीं चाहिए। आप उसको जो Garbage डीलर्स ये आते हैं आपके जो पेपर खरीदने वाले, ओल्ड पेपर्स खरीदने वाले, उनको बेच सकते हैं। उससे क्या होगा कि वो ले जा कर के उस पेपर को आगे फर्दर बेचते हैं और वहाँ वो पेपर रिसाइकल होके फिर से न्यू पेपर बन करके आपको नोटबुक में, न्यूज़पेपर में आ जाता है वो। Point nine, we use both sides of the paper to write. We use a slate for rough work. We use blank sheets of paper left in our notebooks for rough work. हमें पेपर के दोनों साइड्स यूज करने चाहिए, मीन्स पेपर को वेस्ट नहीं करना है। रफ वर्क अगर आप स्लेट वगैरह में कर रहे हैं तो भी अच्छा है। क्यों? क्योंकि स्लेट पे करने के बाद आप उसको सिंपली क्लीन वाइप आउट कर सकते हैं, उसके बाद फिर से उस पर लिख सकते हैं। ब्लैंक शीट आप अपने नोटबुक में एक छोड़ दीजिए रफ वर्क करने के लिए, सारा रफ वर्क वहीं कीजिए। शीट, पेपर शीट आपको फाड़ के नहीं फेंकनी चाहिए।
Point ten, we make our family, friends and others to follow proper practices for disposing different kind of waste. हमें अपनी फैमिली, फ्रेंड और सबको ये सिखाना चाहिए, खुद भी कोशिश करनी चाहिए कि अलग-अलग तरीके के वेस्ट को कैसे डिस्पोज ऑफ करना है। Think about some more ways to minimize over use of plastics and discuss. कुछ और भी इसके बारे में सोचिए कि हम प्लास्टिक का ओवर यूज कैसे कम कर सकते हैं और उसको अपने क्लास में अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस भी कीजिए। The most important point to know and think about is that more garbage we generate, more difficult it will be to get rid of it. सारा इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या निकला लास्ट में, यही कि जितना ज़्यादा Garbage हम जनरेट करेंगे उतनी ही ज़्यादा हमें परेशानी झेलनी पड़ेगी उस Garbage, Garbage से डील करने के लिए, उस Garbage से छुटकारा पाने के लिए। तो सबसे पहली कोशिश तो हमारी यही होनी चाहिए कि हम मिनिमम Garbage जनरेट करें, मीन्स कम से कम Garbage जनरेट करें और जो जनरेट भी हो रहा है तो उसको रीयूज करने की कोशिश करें। तो इसी के साथ ये चैप्टर की रीडिंग कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके कीवर्ड और एक्सरसाइज उसको भी कंप्लीट करेंगे। Okay, till then bye.
Bye friends.